नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल ABS Classes पे। और दोस्तों आज बात करने वाला हूं आप लोग के लिए न्यू बैच के बारे में। तो इसमें बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि सर न्यू बैच कब से स्टार्ट किया जाएगा। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बता देता हूं कि 25 अप्रैल से अपन न्यू बैच स्टार्ट करने वाले थे, जो कि कुछ डिले हो गया है, मतलब डेट उसका मैं बढ़ा दिया गया। क्यों बढ़ा दिया गया ये चीज़ मैं आप लोग को पूरा जानकारी दूंगा। चैनल में तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले न्यू बैच के पहले जानकारी अपन को क्या-क्या होना चाहिए। सबसे पहले बारहवीं की पढ़ाई कब से शुरू होगा। अच्छा, ग्यारहवीं वाले जो अभी थे तो उनके बारे उनको उन लोगों को बता रहा हूँ कि बारहवीं की पढ़ाई कब से शुरू होगा। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बता रहा हूँ कि देखिए दो चीज़ है ज़िंदगी में। सबसे पहले आप लोग ये जान लीजिए, सबसे पहले स्वस्थ है, इसके बाद शिक्षा है। तो ध्यान रहे, थोड़ा सा स्वस्थ मेरा ख़राब है, पर फिर भी अपन 25 अप्रैल से करने वाले थे, तो मैं आप लोग को बता देता हूँ कि नहीं कर पाया। पर फिलहाल 1 मई से अपन के रेगुलर क्लास स्टार्ट हो जाएंगे, जो कि आप लोग को पूरा वीडियो के माध्यम से मिलेगा, क्योंकि गांव लेवल है और यहाँ पे किसी दिन लाइट नहीं तो किसी दिन नेटवर्क नहीं, और ऐसी स्थिति में आप लोगों के लिए लाइव चलाना मुश्किल हो रहा है। तो इसलिए आप लोग वीडियो के माध्यम से पढ़ेंगे। इसके बाद दूसरा यहाँ पे है बारहवीं का सिलेबस बदलेगा या नहीं। जो पुराना सिलेबस था तो वो बदलेगा या नहीं बदलेगा, और हिंदी इंग्लिश की बुक जो चेंज हुए थे तो वे फिर से चेंज होंगे या नहीं होंगे, ये बहुत बड़ा सवाल है। तो मैं आप लोग को यहाँ पे बता देता हूँ कि बारहवीं जो नए बैच है उनके लिए अभी कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है। और इसलिए नोटिफिकेशन नहीं आया क्योंकि आपका रिजल्ट ही नहीं आया कक्षा ग्यारहवीं का, तो फिर बारहवीं का कैसे आएगा, ये चीज़ आप लोग बिल्कुल मत भूलें। तो अपन को पढ़ना है क्या, हिंदी इंग्लिश में क्या चीज़ पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना, ये चीज़ मैं आप लोग को बता देता हूँ। देखिए होगा क्या कि अपन सबसे पहले सिलेबस पर उन सब, उन टॉपिक को अपन ध्यान देंगे। जैसे यदि केमिस्ट्री स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आवर्त सारणी पढ़ेंगे। आवर्त सारणी ये कोई भी केमिस्ट्री से नहीं हटा सकता, क्योंकि ये कॉमन है, चाहे आप जो भी क्लास में रहें वो चीज़ आप लोग को पढ़ना ही पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं अपन आप लोग आवर्त सारणी पढ़ेंगे। रही बात हिंदी इंग्लिश की, तो हिंदी इंग्लिश में अपन पूरा ग्रामर लेवल स्टार्टिंग में पढ़ेंगे। ग्रामर लेवल पढ़ लेंगे तो चाहे बुक चेंज हो ना हो, लेकिन ग्रामर चेंज नहीं होगा। ग्रामर वही रहता है चाहे जो भी बुक चेंज हो जाए। सबसे पहले ग्रामर पढ़ लेंगे। जब एक आध दो महीने तीन महीने बाद अपन के जब पता चल जाएगा कि क्या चीज़ है, तो जो जो चीज़ बचा रहेगा अपन उसको पढ़ लेंगे। ये चीज़ बहुत ही सिंपल है। इसलिए आप लोग, मैं सोचता हूँ कि फालतू बिल्कुल बिल्कुल टेंशन से दूर रहें और इन चीज़ों को आप लोग फॉलो करें तो अच्छा नंबर आ सकता है।
अब यहाँ पे आप लोग के लिए एक तीसरा सवाल, कितना टाइम देना होगा आपको? क्या एलेवेंथ जितना हम पढ़ते थे तो क्या ट्वेल्थ में उतना ही पढ़ना पड़ेगा, या फिर उससे ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा, या फिर उससे कम? क्योंकि आप लोग यदि बेसिक एक से तीन तक यदि गिनती पढ़ लेते हैं तो चार सीखने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। सबसे ज़्यादा एक, दो, तीन तक ही टाइम लगता है, चार से दस तक में आसान हो जाता है। तो ये चीज़ आप लोग जान लीजिएगा। यदि आप लोग एलेवेंथ अच्छे से पढ़े हो तो ट्वेल्थ में उतना ज़्यादा आप लोग को पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप जिस टॉपिक को एलेवेंथ में पढ़े हो उस टॉपिक का थोड़ा सा विस्तार ट्वेल्थ में मिलेगा, रहेगा वही, बस थोड़ा सा चेंजेस रहेगा। तो इसके बारे में आप लोग को यहाँ पे क्लियर कर दिया, ठीक है। आप लोग को टाइम देना पड़ेगा पर्याप्त, क्योंकि अपनी मंजिल को प्राप्त करने के लिए कितनी भी मुश्किल सीढ़ियाँ हो, सबकी अलग-अलग सीढ़ी होगी। क्यों? क्योंकि मंजिल तो सबका एक ही है कि ट्वेल्थ में 95 प्लस परसेंट आए। लेकिन एक चीज़ आप ये मत भूलिए कि जो किसी के घर की स्थिति क्या है, कोई गांव लेवल से है तो किसी की यहाँ लाइट नहीं है, तो किसी की यहाँ नेटवर्क नहीं है, ये चीज़ आप बिल्कुल मत भूलें। क्योंकि हर एक बंदा, हर एक लड़का प्रोफेशनल नहीं हो सकता, हर एक के माँ बाप उतने प्रोफेशनल नहीं हो सकते, हर एक लड़का एक बड़े बाप का लड़का नहीं हो सकता। और एक उसके ऐसा नहीं है कि जिस दिन यदि लाइट चला जाता है तो उसे एक दिया बाती में भी पढ़ना पड़ता है। तो ये चीज़ मैं अच्छे से समझ सकता हूँ, क्योंकि मैं भी खुद गांव से बिलोंग करता हूँ। तो आप लोगों के लिए जो भी सुविधा आप लोग के घर में है उस चीज़ पर आप ध्यान दीजिए। ऐश, आराम और शोहरत यदि जिस दिन आपको मिल जाएगा उस दिन पढ़ाई आपकी बंद हो जाएगी। इसलिए ये चीज़ आप लोग बिल्कुल टेंशन ना लें, लगातार पढ़ाई करते रहें। न्यू बैच बहुत जल्द स्टार्ट करने वाला हूँ। तबीयत मेरा थोड़ा सा ख़राब है, फिर भी अब थोड़ा सा सुधार आ रहा है, तो ये चीज़ें मैं आप लोग को पूरा क्लियर कर रहा हूँ। चैनल में तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना, और कोरोना जैसे महामारी से बचे रहना, और कोरोना से तो बचना ही बचना, लेकिन हॉस्पिटल जाने से भी बचना, क्योंकि यहाँ कोरोना के पेशेंट नहीं रहने पर भी घोषित कर दिया जाता है और बहुत कुछ हो जाता है, धांधलेबाजी ज़्यादा चल रहा है। इसलिए आप लोग बचे रहें, घर में रहें, स्वस्थ रहें, पहले पहले स्वस्थ फिर शिक्षा, इसके बाद जो भी है सब चीज़ करेंगे, क्योंकि यदि स्वस्थ रहेंगे तो ज़िंदगी में बहुत दिन हैं, पढ़ाई कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। वीडियो कैसा लगा एक बार लाइक कर दीजिएगा, चैनल में तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। तो दोस्तों Unacademy ज्वाइन करने का समय आ गया है, क्योंकि Unacademy लेके आप लोग के लिए एक करोड़ जीतने का सुनहरा अवसर। तो आप लोगों का ये होने वाला है Unacademy कॉम्बैट, जिसमें से आप लोग का 25 अप्रैल को होगा, तो फ्री रजिस्ट्रेशन होगा, ज्वाइन जरूर कीजिएगा। चलिए इसके बारे में मैं बता देता हूं आप लोग को, यदि आप क्लास सिक्स के स्टूडेंट्स हैं तो फ्री रजिस्ट्रेशन होगा, वन ईयर का सीबीएसई पैटर्न का subscription plus scholarship and top 150 विनर्स होंगे, जो कि आप लोग को 25 अप्रैल को 12 बजे, ठीक 12 बजे तैयार रहिएगा। इसके बाद यदि मैं बता देता हूँ क्लास नाइन्थ के यदि आप स्टूडेंट्स हैं तो यहाँ पे आप लोग का फ्री रजिस्ट्रेशन होगा, वन ईयर का C B S E subscription और वही सेम ये आप लोग का 25 अप्रैल को ठीक 12 बजे रहेगा, तो आप लोग बिल्कुल तैयार रहिएगा। और यदि आप क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं तो आप लोग के लिए बहुत ही बेहतर मौका है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं फ्री रजिस्ट्रेशन होगा एंड वन ईयर का सब्सक्रिप्शन मिलेगा और Scholarship एंड 300 विनर्स का होगा और इसमें वन करोड़ जीतने का, एक करोड़ जीतने का सुनहरा ऑप्शन है आप लोगों का। 25 अप्रैल 11 बजे ठीक आप लोग तैयार रहिएगा। और यहाँ पे यदि आप लोग ऐसे हैं तो यहाँ पे आप लोग को मैं ये बता देता हूँ कि आप लोग को करना क्या है। तो यहाँ पे आप लोगों को विद जो भी यदि प्रॉब्लम होता है तो आप लोग को शॉर्ट वीडियो सोल्यूशन भी मिलेगा और यहाँ पे आप लोग को 60 मिनट्स का रहेगा और 30 सुपर क्वेश्चन रहेंगे जिसमें वीकली कंप्लीट होता रहता है, निगेटिव स्कोरिंग होगा और हिंदी इंग्लिश की लैंग्वेज भी आप लोग को सिलेक्ट करना पड़ेगा। और इसमें बात ये कि ये भी है कि जितने भी कंपटीटर रहेंगे सभी लाइव रहेंगे, तो आप लोग अपने वहाँ पे अपना अनुमान देख सकते हैं कितना आप आ, जितना आप लोग को मतलब कितना आता है। और रैंक में आप आप लोग यदि आना चाहते हैं बेस्ट तो फर्स्ट से थर्ड में आप लोग को सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा वन ईयर का, और यदि फोर से टेन में seventy five percent and eleven से फिफ्टी के बीच यदि आते हैं तो fifty percent and fifty one से थ्री हंड्रेड के बीच आते हैं तो twenty five percent Unacademy plus subscription आ जाएगा। तो आप लोग को देर किस बात की, जाके ज्वाइन कीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अनअकैडमी कॉम्बैट कंपटीशन जो कि आप लोग के फ्री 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 हो रहा है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।